तो फाइनली दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास Kotak Mahindra Bank की Credit Card आ चुका है। देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि मैं कैसे किस ट्रिक का इस्तेमाल किया कि Kotak Mahindra Bank की ये lifetime free credit card मुझे मिल गया है। लेकिन देखिए दोस्तों, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूं कि आज से पाँच दिन पहले मैं इस कार्ड के लिए कंप्लीट अप्लाई किया था। सेम डेज में मुझे वर्चुअल Credit Card जनरेट होकर के मेरे ईमेल पे कंप्लीट मिल गया था। और गाइस आज ये कार्ड जो है बाई पोस्ट के माध्यम से मेरे एड्रेस पे भी आ चुका है। देखिए दोस्तों, आज के टाइम में फेस्टिवल सीजन होने के कारण एक Kotak Mahindra Bank की Credit Card इतनी ज़्यादा अप्रूव हो रहा है कि मैंने इतना अप्रूवल पिछले दो तीन सालों में नहीं देखा था। लेकिन दोस्तों Kotak Mahindra Bank की Credit Card को तो बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं, लेकिन अप्लाई करते टाइम कुछ छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं जिनके कारण से उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है और उन लोगों को Credit Card नहीं मिल पाता है। तो भाई मेरे कैसे किस ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे कि आपको एक Kotak Mahindra Bank की Credit Card आपको मिलेगी। आज के इस वीडियो में हमने आपको live F T by F T process करके तो बताया ही है, साथ में गई ये भी बताऊंगा कि मुझे इस कार्ड की लिमिट क्या मिला है, हम इस कार्ड को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो गई इसके लिए आप जो है इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो फाइनली गई देर किस बात की, चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम सीख लेते हैं कि Kotak Mahindra Bank से आने वाली lifetime free credit card को हम कैसे ले सकते हैं। दोस्तों इस Credit Card को अप्लाई करने की लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे रखा है, आप उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्टली आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होती है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस Credit Card की कुछ खास बेनिफिट है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे बताया गया है कि आप इस Credit Card को यूपीआई से कनेक्ट करके यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। यानी कि गाइस कहने का मतलब यह है कि आप इस कार्ड को यूपीआई से कनेक्ट करके यहाँ पे जो भी क्यूआर कोड होती है उसको स्कैन करके डायरेक्टली आप इस कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस एक और बेनिफिट के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि जैसे कि गाइस मान के चलिए कि आपको एक कार्ड मिल जाता है और गाइस आप इस कार्ड से छः महीने के अंदर एक लाख पच्चीस हजार रुपया स्पेंड कर देते हैं तो यहाँ पे आपको चार मूवी टिकट बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, या फिर गाइस यहाँ पे आपको दस हजार रिवार्ड पॉइंट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको बताया गया है कि प्रत्येक डेढ़ सौ रुपया स्पेंड करने पे आपको जो है आठ रिवार्ड पॉइंट्स यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि इस कार्ड की ज्वाइनिंग फी और एनुअल फी आपको नहीं देनी है, यानी कि ये कार्ड आपको बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री मिलती है, जो कि यहाँ पे आप लाइव प्रूफ के तौर पे डिस्प्ले पे देख सकते हैं। और गाइस इनकी जो कोटक मोबाइल बैंकिंग ऐप आती है, फाइनली उस ऐप के माध्यम से आप इस कार्ड को कंप्लीट यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की फैसिलिटी मिल जाती है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। फाइनली अब आपको इस कार्ड को लेने के लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगी गेट योर कार्ड नाउ की। फाइनली आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी कंप्लीट मोबाइल नंबर फिल करना है। गई इसका भी एक ट्रिक होता है, आप मान के चलिए कि इससे पहले Kotak Mahindra Bank की Credit Card को अप्लाई किया है और गई वहां पे आपको Credit Card नहीं मिला है, आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया है, तो गई आपने उस टाइम जो भी मोबाइल नंबर वहां पे फिल किया था उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे नहीं फिल करना है, यहाँ पे आपको किसी दूसरे मोबाइल नंबर को फिल करना है।
इसके बाद यहाँ पे आपको दो छोटी छोटी टर्म एंड कंडीशन की बॉक्स दिखेगी। फाइनली आपको जो है इन दोनों बॉक्सों के ऊपर कंप्लीट टिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको गेट ओटीपी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देना है। अब देखिए गई आपने जो भी मोबाइल नंबर फिल किया है उस मोबाइल नंबर पे वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी आएगा। फाइनली उस ओटीपी को आपको जो है इस बॉक्स में कंप्लीट फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे फाइनली आप जो है वेरीफाई वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए गई यहाँ पे आपसे कुछ जरूरी चीजें बताई जा रही है। यहाँ पे आपको अपनी बैंक अकाउंट को कंप्लीट वेरीफाई करनी है। गई सबसे पहले यहाँ पे आपसे सीआरएन नंबर मांगा जा रहा है। अब गई आप बोलेंगे कि सीआरएन नंबर क्या होता है, तो देखो भाई सीआरएन नंबर की मतलब होती है कस्टमर रिलेशनशिप नंबर। अगर आपकी Kotak Mahindra Bank के साथ कोई भी रिलेशनशिप है या फिर अगर आपकी अकाउंट Kotak Mahindra Bank में है, चाहे भी अकाउंट जो है जीरो बैलेंस वाली अकाउंट क्यों ना हो, तो गाइस आपके पास सीआरएन नंबर होगा। फाइनली यहाँ पे आप अपनी कंप्लीट सीआरएन नंबर फिल करेंगे। या फिर गाइस यहाँ पे आपको दूसरी ऑप्शन के बारे में बताया गया है। यहाँ पे आप अपनी कंप्लीट टेन डिजिट की मोबाइल नंबर फिल करेंगी, जो मोबाइल नंबर आपके अकाउंट के साथ लिंक है। उसके बाद यहाँ पे आप अपनी complete date of birth fill करेंगी। तीसरी ऑप्शन में आपको ये बताया जा रहा है कि आपने जो भी बैंक अकाउंट ओपन कर रखा है उस बैंक अकाउंट में आपकी जो भी ईमेल आईडी लिंक है, फाइनली उस ईमेल आईडी को आप इस बॉक्स में कंप्लीट फिल करेंगी। इसके बाद यहाँ पे आप अपनी complete date of birth fill करेंगी। देखिए इन तीनों में से किसी भी एक के माध्यम से आप अपनी बैंक अकाउंट को कंप्लीट यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। अब देखिए गई जिनकी अकाउंट Kotak Mahindra Bank में नहीं है, यानी कि जिनका भी Kotak Mahindra Bank के साथ कोई भी रिलेशन नहीं है, वे लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे सिंपल सी वे अपनी कंप्लीट मोबाइल नंबर फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दो छोटी छोटी टर्म एंड कंडीशन की बॉक्स मिलेगी, इन दोनों बॉक्सों के ऊपर यहाँ पे कंप्लीट टिक करेंगे और यहाँ पे गेट ओटीपी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए वे अपनी मोबाइल नंबर को ओटीपी के साथ कंप्लीट वेरीफाई करेंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी कंप्लीट पैन कार्ड की नंबर फिल करना है। यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी है आपकी आधार कार्ड में उसे कंप्लीट फिल करेंगे। यहाँ पे आपकी जो भी ईमेल आईडी है यहाँ पे कंप्लीट अपनी ईमेल आईडी फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप अपनी कंप्लीट जेंडर आप अपने हिसाब से कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपसे आपकी मदर्स की नेम पूछी जा रही है। इसके नीचे यहाँ पे आपसे आपके फादर्स की नेम पूछी जा रही है। आप अपनी मदर की नेम फादर की नेम जैसे ही फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपसे आपकी मैरिटल स्टेटस पूछी जाती है, आप मैरिड हैं या फिर अखंड सिंगल हैं, यहाँ से कंप्लीट आप अपनी मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप कंफर्म वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों ये सारी डिटेल्स आपको तब फिल करनी होती है जब यहाँ पे आपकी Kotak Mahindra Bank के साथ कोई रिलेशन नहीं होती है, यानी कि पहले से यहाँ पे आपकी अकाउंट गुड़े Kotak Mahindra Bank के साथ नहीं है, उस कंडीशन में यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स को फिल करनी होती है। अगर गई आपकी अकाउंट Kotak Mahindra Bank के साथ है या फिर गई आपकी कोई रिलेशन है जिसे लोन गुड़े Kotak Mahindra Bank के साथ चल रहा होता है, तो गई उस कंडीशन में यहाँ पे आपकी जो भी डिटेल्स है उसे ऑटोमेटिक ले लिया जाता है। देखिए गई फिलहाल यहाँ पे मैं दोनों प्रोसेस करके आपको बता दे रहा हूँ ताकि आपको अपनी कार्ड को अप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और नहीं यहाँ पे मैं पूरी कंप्लीट आपकी प्रॉब्लम की सोल्यूशन बताते ही चल रहा हूँ।
अब देखिए कि यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी है कि आप क्या करते हैं, आप क्या है। जैसे कि यहाँ पे आपको सैलरीड की ऑप्शन मिल रही है, सेल्फ एम्प्लॉयड की मिल रही है, रिटायर्ड मिल रही है। इसके नीचे कि यहाँ पे आपको एक होम मेकर की ऑप्शन मिलती है और गाइस यहाँ पे आपको एक स्टूडेंट की ऑप्शन मिलती है। देखिए गाइस कोई भी बैंक यहाँ पे हाउस वाइफ यानी होम मेकर को और स्टूडेंट को यहाँ पे आसानी से कार्ड नहीं प्रोवाइड करता है। तो गाइस इसमें भी आपको एक ट्रिक होती है, यहाँ पे आप एक ट्रिक लगा के इस कार्ड को ले सकते हैं। यहाँ पे गाइस आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड को कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और गाइस यहाँ पे आपसे बिजनेस की नेम एगोड़े पूछी जाएगी, तो यहाँ पे आप किसी भी शॉप एगोड़े की नाम फिल करके आप जो है बहुत ही आसानी से कार्ड ले सकते हैं। और वहीं की अगर आप जो है सैलरीड या फिर रिटायर्ड हैं तब तो यहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं है। फाइनली यहाँ पे आप अपने हिसाब से कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कंप्लीट ऑफिस की ईमेल आईडी फिल करनी है। देखिए गई जैसे ही आप सैलरीड सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे आपको अपनी कंपनी की नेम एक फिल करनी है, उसे कंप्लीट फिल करेंगे। या फिर अगर आप जो है यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट किए हैं तो यहाँ पे आपकी कौन सी बिजनेस है, आपकी बिजनेस की क्या नेम है, फाइनली उसे कंप्लीट यहाँ पे फिल करनी है। और इसके बाद भी आपसे आपकी मंथली इनकम पूछी जा रही है। फाइनली आपकी मंथली इनकम जो भी है यहाँ से आप अपनी कंप्लीट मंथली इनकम सिलेक्ट करेंगी। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपकी Kotak Mahindra Bank में पहले से कोई रिलेशन, रिलेशन का मतलब ये हो गया कि आप वहाँ पे Kotak Mahindra Bank की कोई एम्प्लॉय हैं या फिर डायरेक्टर हैं, यहाँ पे फाइनली आपसे पूछी जा रही है। इस कंडीशन में फाइनली यहाँ पे आप जो है नो कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और गाइस यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखिए गाइस अब बारी आ जाती है यहाँ पे आपकी रेसिडेंशियल एड्रेस की। गाइस यहाँ पे आपकी जो भी रेसिडेंशियल एड्रेस है यहाँ पे एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में आप अपनी कंप्लीट रेसिडेंशियल एड्रेस फिल करेंगे, लैंडमार्क फिल करेंगे। और गाइस यहाँ पे आपको एक नेक्स्ट की बटन मिलेगी, यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए गई यहाँ पे आपसे कुछ परमिशन एक मांगी जाती है। इस परमिशन को अलाउ करने के लिए आपको इन सारे बॉक्सेस के ऊपर कंप्लीट टिक करनी है। और गाइस यहाँ पे आपको एक I agree की बटन मिलेगी, फाइनली आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हमें Credit Card ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे हम kotak bank की Credit Card को बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। इससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि हो सकता है कि आपकी केस में आपके सिबिल और आपकी एलिजिबिलिटी की बेसिस पे kotak bank आपको बहुत सारी Credit Card की ऑफर यहाँ पे शो कर दे। आप जो है उनमें से किसी भी एक Credit Card को आप ले सकते हैं। लेकिन कहीं हमें यहाँ पे kotak bank एक Credit Card ऑफर कर रही है जो कि Kotak bank की लीज Credit Card है। और कहीं इसके बगल में यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक यहाँ पे रेगुलर कार्ड का और यहाँ पे आपको एक एफडी बुक कार्ड का। अब देखिए दोस्तों बहुत सारे लोग पूछेंगे कि यहाँ पे रेगुलर कार्ड की मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे उनको बता दो कि रेगुलर कार्ड जो है बैंक जो है अपने आप प्रोवाइड करता है आपको आपके सिबिल और आपकी प्रोफाइल के बेसिस पे।
आपको जो है इस कार्ड को लेने के लिए किसी भी प्रकार की अमाउंट को फिक्स डिपॉजिट नहीं करना होता है। और वहीं गई आपकी सिबिल बिल्कुल गंदा है, आप अपनी सिबिल की माँ बहन करके रखे हैं तो फाइनली उस केस में आपको जो है एफडी की बेसिस पे यहाँ पे credit card लेनी है। तो यहाँ पे आपको कुछ अमाउंट को एफडी करवाना होगा उस बैंक में और गई तो उसके बाद आपको credit card लेना होगा। तो गई यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको यहाँ पे बैंक रेगुलर कार्ड प्रोवाइड कर रहा है तो यहाँ पे आप जो है रेगुलर कार्ड को ही ले। तो फाइनली यहाँ पे kotak bank की रेगुलर कार्ड को कंप्लीट हम सेलेक्ट करते हैं। गाइस आप देख सकते हैं इस कार्ड की ना ज्वाइनिंग फ़ी देनी है, ना यहाँ पे हमको एनुअल फी देनी है। ये कार्ड बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री मिलता है। और गाइस ऑलरेडी मैं इस कार्ड की बेनिफिट के बारे में आपको बता रखा हूँ। तो फाइनली इस कार्ड को कंप्लीट हम सेलेक्ट करेंगे और गाइस यहाँ पे एक प्रोसीड की बटन मिलेगी, यहाँ पे हम प्रोसीड वाली बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके, अब देखिए गई आपकी जो भी एप्लीकेशन है उसे Kotak Mahindra Bank की ब्रांच में कंप्लीट यहाँ पे सबमिट कर दिया गया है। और गई यहाँ पे आपको कॉन्ग्रेचुलेशन की भी मैसेज मिल गया है। और गई यहाँ पे आपकी जो भी एप्लीकेशन नंबर, आपकी रेफरेंस नंबर है, यहाँ पे आपको कंप्लीट देखने को मिल जाता है। आप अपनी credit card की एप्लीकेशन की स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो है इनकी स्टेटस को कंप्लीट चेक कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपने Kotak Mahindra Bank की credit card को तो सक्सेसफुल अप्लाई कर लिया है। अब गई दो से चार घंटे के अंदर में आपको कंप्लीट मैसेज के माध्यम से बता दिया जाएगा कि आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। अगर गाइस आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल हैं और आपकी अकाउंट Kotak Mahindra Bank में है तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की केवाईसी गुड़ी करने की झंझट है ही नहीं। आपको यहाँ पे डायरेक्टली Credit Card प्रोवाइड कर दिया जाता है। अगर गाइस आपकी अकाउंट Kotak Mahindra Bank में नहीं है तो उस कंडीशन में आपको एक लिंक मिलती है आपको अपनी credit card की कंप्लीट केवाईसी करने के लिए, जो कि गाइस आप वीडियो कॉलिंग के माध्यम से कंप्लीट करेंगे। आप उस लिंक के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे Kotak Mahindra Bank की जो भी एक्टिविटी होंगी उनके साथ आपकी कॉल कनेक्ट होती है। इसके बाद गाइस आप अपनी credit card की कंप्लीट केवाईसी करेंगे। गाइस आप अपनी credit card की केवाईसी जैसे ही कंप्लीट करते हैं उसके बाद आपकी वर्चुअल Credit Card जो है जनरेट करके आपकी ईमेल पे कंप्लीट भेज दिया जाता है। और गाइस आपकी जो फिजिकल कार्ड है ये आपकी जो है चार से पाँच दिन के अंदर में बाई पोस्ट के माध्यम से आपके घर पे यानी आपके एड्रेस पे कंप्लीट डिलीवर्ड होती है। गाइस मैंने कुछ इसी प्रकार से Kotak Mahindra Bank की credit card को कंप्लीट अप्लाई किया था और गाइस यहाँ पे फाइनली Kotak Mahindra Bank की तरफ से मुझे ये कार्ड जो है मेरे एड्रेस पे कंप्लीट रिसीव हो चुका है। तो फाइनली गाइस चलिए इस कार्ड को कंप्लीट हम अनपैकिंग करते हैं और गाइस देखते हैं कि इस कार्ड की लिमिट क्या है, इस कार्ड को कैसे एक्टिवेट करेंगे और गाइस इसके अंदर देखते हैं कि हमें क्या क्या मिलता है। तो फाइनली गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं Kotak Mahindra Bank की Credit Card कंप्लीट मुझे रिसीव हो चुकी है। यहाँ पे गाइस आपको एटेक्स कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मेरी जो भी एड्रेस है यहाँ पे कंप्लीट हमारी एड्रेस देखने को मिल रही है। और गाइस बात करें इसकी पीछे की लुक के बारे में तो पीछे की लुक कुछ इस प्रकार से देखने को मिलती है। फाइनली गाइस यहाँ से हम इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। ओके देखिए गाइस ये kotak bank की लीज Credit Card है। और गाइस यहाँ पे आपको एटेक्स रिवार्ड पॉइंट की फैसिलिटी इस Credit Card के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इस कार्ड को कैसे एक्टिवेट करना है, यहाँ पे सारी चीजें आपको बताया गया है। यहाँ पे गाइस आपको एक क्यूआर कोड देखने को मिल रही है। फाइनली गाइस आप इसे स्कैन करेंगे उसके बाद आप अपनी credit card की पिन को यहाँ पे एक्टिवेट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे साफ शब्दों में मेंशन किया गया है कि अगर आप जो है इस credit card को 30 दिन के अंदर में यूज नहीं करते हैं तो यहाँ पे आरबीआई की गाइडलाइंस के अनुसार इस credit card को डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब देखिए गई यहाँ पे बात करते हैं कि इस credit card की लिमिट क्या मिली है हमें। तो यहाँ पे फाइनली गई आप देख सकते हैं मेरे credit card की नंबर, यहाँ पे मेरी सीआरएन नंबर और गई मेरे credit card की लिमिट जो है पूरी यहाँ पे पचास हजार रुपया मिला हुआ है, जिनका कैश लिमिट यहाँ पे आप देख सकते हैं दस हजार रुपया है। और गाइस इसके पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस credit card की जितनी सारी बेनिफिट है यहाँ पे कंप्लीट हमें F T by F T पर की बताया गया है। फाइनली गाइस हम इसे रीडिंग करेंगे तो फाइनली गाइस इस credit card के साथ जितनी सारी बेनिफिट है हमें यहाँ पे कंप्लीट देखने को मिल जाती है। तो गाइस Kotak Mahindra Bank की credit card आपको कैसे मिलेगी, यहाँ पे लाइव मैंने F T by F T apply करके दिखाया है। साथ में गाइस इस credit card को अनबॉक्सिंग भी करके मैंने आपको दिखा दिया। अगर गाइस फिर भी यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम है तो फाइनल गाइस आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं यहाँ से इंस्टेंट रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और गाइस ऐसे ही वीडियोज के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Bestan Point को सब्सक्राइब कर सकते हैं।